नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाईयों मैं संतोष आप सभी का स्वागत करता हूं इंडियन फार्मर चैनल में किसान भाईयों आज हम बात करने वाले हैं शेडनेट के बारे में मारों शु कहाज सकता है कि यह फिर पारता है कि इसके अलावा भी इसमें अलग अलग Faculty हैं है उतने से इसके इस अलग तरीखे में के इसको बेएग बताता हूं तो इतने तरीके के शेडनेट्स आते हैं, मतलब एक यूनिवर्सल चीज है कि हर जगा भी इसका उज़ होता है, कहीं पिभी में जैसेक मैंने आपको बताया, तो इसके पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि इसमें परसेंटेज है, क्या होता है, यह कैसी इसका क्या उज़ होता है, तो पहले मैं इसको जैसे कि हम लोग कहां पर यूज करते हैं, ज़नरली 50% वाला शेडनेट हाउस पर यूज होता है, या तो वर्मी कंपोश्ट खाद हम लोग जहां बनाते हैं, या तो पालियो उसमें, यह दो चार जगा पर यूज का, यूज 50% वाला होता है, यह हम लोग खेट के है कि जहां पर हम लोग को light की intensity ज्यादा रोकनी है जहां पर हमारी फसल अच्छी है या तो हम लोग जहां पर इसका फ्लोरी कल्चर मतलब एरिया है वहां पर साइट से पूरा बानने के लिए हुआ या तो हम लोग कहीं पर भी कोई चीज को जैसे कि पैक करना हो तो वहां पर 75 परसंट का यूज कर सकते हैं उसके बाद यह हुआ 90% का हुआ यह देख सकते हैं तो यह चीज जो है 90% की है मतलब इसमें 90% धूप रोकेगा 10% नीचे जाएगा जहां पे हम लोग को धूप पूरी रोकनी है केवल थोड़ी से धूप जानी है वहां पे इसका हम लोग अच्छ चाहें परकसर सबस्वत ए गोर्खान कीरी व्यक्राथ में में काफी सारीं के लिए इसका भी यूज होता है ऑ thirty चाहें जो भी होताह तो दोस्तों तो इसके अलावा भी एक इंसेक्ट्नेट आती है यह अब यह ज्यादा तर कहां पर यूज होती है जहां पर पेस्ट को रोकना है मतलब अध्रिप्स हुए या तो वाइट प्लाइ हुए माइट्स हुए मतलब जहां पर अंदर आते हैं जैसे हमारे पॉलियाउस के साइट से देख सकते छेपिट के अंदर अलगी हुई है पूरी अंदर कीडे ना जा पई तो इसलिए वहां पर लगी रहती हैí तो इंसेक्टनिट का काभी जगह पर यूज कर सकते हैं जहां पर आपका मतलब लगता है की वहाँ से कीडे अंदर आते या कोई दिक्कत आते तो वही पर यूज कर सकते है, थोड़ा सा हवा भी रोकने का काम यह करता है, लेकिन उतना नहीं करता है, जितना 90% करता है, पचेतर परसंट करता है, जहां पर पूरी मैने मतलब इसमें, सेड़नेट के परसेंटेज के तो बात हो गए, अब बात मैं इसमें बताना चाहूंग तो पहले से कले होग दौस्तों सबकुन सहले कि एक कोन, का सबसी हम लोग gibt kimi काम्शन है केusta मैं काया पता रहता है, यह आता है यह वाइट है, ग्रीन है, ब्लैक है, बस इसी तरीके से पता रहता है, थोड़ा सा मैंने वाइट आपको दिखाया नहीं, यह देख सकते हैं, यह वाइट है, एक पॉलियोस में मेरे नीचे वाले पूरा उपर से वाइट बिचा है, उसके बाद मैंने अभी ग्रीन बिचा है, इसके बारे में जानकारी होने के बाद, तो देखिए, कॉम्बिनेशन के अगर बात करें, तो पहले इसमें ग्रीन और ब्लैक कॉम्बिनेशन आता है, ग्रीन और ब्लैक कॉम्बिनेशन क्या करता है, उसको रोकता है, कॉम्बिनेशन का मतलब क्या होता है, कि इसी रहता है white और black का इस combination में क्या है कि आपकी जो light intensity जादा जहाँ पे रहती है वहाँ पे रोक के तीवरता जो है कम करके light अंदर छोड़ता है वहाँ पे यह काम करता है उसके बाद एक combination है green और green का वहाँ पे green green क्या करता है कि जो पोधे की photosynthesis system है उसको help बहुत ज्यादा करता है जैसे कि हमारे polyhouse में हम लोगों ने green green का combination डाला हुआ है ताकि पोधा अच्छा विश्टेटी ग्रोथ रहे वहाँ पे ज्यादा तर यूज होता है और white और black का क्या है कि जहाँ पे हमारा फ्लोरी कल्चर जैसे कि जर्वेरा कारिशन फूलों की खोती हो वहाँ पे white और black का ह बता है और दोस्तों अगर color screen में बात करें तो मैंने जैसे कि आपको red, yellow, green जितने भी color आपको बता है सेम उसने भी sub में 50%, 75%, 95%, 35% इस तरीके का shed net sub में आता है combination में भी sub में आता है जैसे कि मैंने आपको जितना बता है ऐसा नहीं कि white में आता है इसमें नहीं आता है सब में हर चीज जैसे जैसे मैंने बता है उस तरीके से आती है तो दोस्तों अगर इसके life cycle के अगर बात करें तो देखे life cycle क्या होता है कि आप जितना अगर ऊपर जाएंगे मतलब 75-90% वाला shed net यूज़ करेंगे तो थोड़ा कुछ नहीं हुआ लेकिन आप इसको जस्त प्यूर दूप में अगर ले जाते तो वहां पर इसको बारिश भी लगेगी दूप लगेगी हवा भी लगेगी तो इससे थोड़ा सा उसकी जो मतलब दिक्कत आईगी उसमें थोड़ा सा उसके धागे जो है तूटने लगेंगे आपको बारिश धूप के वज़े से दिक्कत आने लिए और देड़ दो साल में 50% अलग खतम हो जाएगा अगर वहीं पर आप 75% वाला ओपन फिल्ड में यूज करते हैं तो वहां पर आपको तीन से चार साल चलेगा वही चीज़ आप इंटरियर में कहीं पर यूज नीचे कर रही है आलग एलग बदाती है कोई गृrण बनाता है कोई बनाता है कोई इस तैप के वह इंसेक नेठी बनाता है तो हर चीज के रेट अपने कंपनी वाइज लोकल ब्रैंड इसके उलग अलग रहता है कहीं से डर रहे स्वाइ necesita एरिये करता है नदे जादा महींगा रहता है सब्सक्राइब किसान जंचते है कि सबस्कारइब किसान पर जाते हम यस्दधा करें है नॉर्मली आप जो Shednet दुकान से खरीदने जाते हैं उसको कोई subsidy नहीं है चाहे जहाँ आप यूज करेंगे वहाँ पर कोई subsidy नहीं मिलेगे लेकिन आप बस Shednet House अगर बना रहे है या पॉलियोस बना रहे है उसके अंदर जो Shednet आपकी यूज होती है तो उसको One Time Shednet का आप आपको subsidy मिलता है ऐसा नहीं कि आप बदल दे रहें तो दूसरे बार भी आपको मिलेगा एक ही बार मिलता है Shednet House को कहीं 50% है कहीं 70 कहीं 80 है वो अलग-अलग तरीके से उसके subsidy है वह आपके जाके एरिया में आपके कारियाले में तरसिल मतलब विभाग में कुछ विभाग मे मिल जाएगे अब इसके फाइदे क्या है सबसे जरूरी चीज है दोस्तो अडवांटेज अब अडवांटेज मतलब फाइदे क्या होते इसके जैसे कि आपके पास Shednet House है अब सबसे ज्यादा Shednet कहां ये यूज होता है तो Shednet House में जनरली किसान फार्मर के पास ज्यादा यूज होता है तोटली जहां पर भी देखिया आप चाहे खेत में हर इरिया में कहीं पर भी नजर डालेंगे तो आपको Shednet कहीं न कहीं तो जरूरी दिखेगा तो Shednet House में जहां पर यूज होता है तो गर्मियों में आप इसमें अच्छी इल्ड ले सकते हैं लाइट को रो हुए या तो past हुए की size to रही यह अंदर नहीं आते हैं उनका प्रभाव ज़्यादर नहीं हुता उसके बाद इसके और फाइदे क्या होते हैं कि हम लोग जहाँ पर हम लोग को चौव बनानी है। चाहें हमारी भेस हो नज्य हो जहाँ हमलोग बानते थाू फसको बां रहत तो आपको लगता है उप ज्होड़ को समझ में आता है मार्केट ससा सामने हैं तो लोग वहाँ पर डंडी से बाने करके और उसके 50% हे उस से थो पॉस सबसाएं पैसा कमा सकते तो दोस्तों देखिए, थोड़ा सा मैं अपना experience भी बताना चाहूँगा, मैं ज्यादा तर shed net का क्या है, open field पे use करता हूँ, जैसे कि insect net का ज्यादा use करता हूँ, पेस्ट को रोकने के लिए 4 तरफ से पूरा pack कर देता हूँ, या कहीं पे छाओ बनानी हो, कहीं पे छोटा सा harvesting क करना हो, तो वहीं पे मैं लखड़ी से बांद के उसका use करता हूँ, तो जब use हो जाता है तो निकाल के रग देता हूँ, तो सालो साल तक उसको कुछ नहीं होता, अगर वहां पे फजा रहेगा, तो दूप से खराब हो जागा, मैं ज्यादा तो कोशिश करता हूँ, यूज नहीं होती है, तो इसी तरीके से मैं Shednet का use करता हूँ, तो मेरा experience यही था Shednet के साथ, तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लगा, कमेंट में आप मुझे जरूर बताईए, ये वीडियो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कमेंट कीजिए, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीज साथ, नए फसल के साथ, नए टेकनोलोजिक साथ, तब तक करते रहे हैं महनत, क्योंकि वावर है तो पावर है, धन्यवाद.